Good morning students, this is chapter 15 of English first. Never misuse power. कभी भी अपनी शक्ति का दुरुपयोग नहीं करिए। अबाउट 400 ईयर्स अगो, लगभग 400 साल पहले, people started migrating to America leaving their homes in Europe. लोगों ने जो है यूरोप में अपने घरों को छोड़कर अमेरिका की की ओर जो है क्या करा उन्होंने, माइग्रेट करना शुरू किया। माइग्रेटिंग यानी एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाना। America is far from Europe. America जो है यूरोप से दूर है। It lies across the vast Atlantic Ocean. यह जो है विशाल एटलांटिक ओशियन में स्थित है। अमेरिका इन those days, उन दिनों में America was mostly uninhabited. Uninhabited का मतलब है निर्जन। निर्जन का मतलब समझ गए ना, जहाँ पर लोग जो है कम होते हैं। तो उन दिनों में अमेरिका जो है मोस्टली यानी अधिकतर निर्जन था। It was a land of great promises. इस ज़मीन, इसकी ज़मीन पर जो है बहुत से प्रॉमिसेस मतलब काम थे। And these migrants decided to settle there. और इन प्रवासियों ने वहाँ पर स्थापित होने का निर्णय किया। America at that time was a colony of British. America उस समय ब्रिटिश का उपनिवेश था, ब्रिटिश लोगों का, ठीक है, ब्रिटिश यानी ब्रिटेन, ठीक है। The imperialist were very brutal and unkind to the aborigines. Imperialist का मतलब होता है साम्राज्यवादी। साम्राज्यवादी जो थे बहुत ज़्यादा क्रूर थे और निर्दयी थे। किसके प्रति? जो वहाँ के मूल निवासी थे, ठीक है, जो वहाँ पर रहते थे उनके प्रति। They exploited the colonist over there. वे उन्होंने क्या करा, <clears throat> वो जो वहाँ पर उपनिवेश थे, उपनिवेश जो करने आए थे वहाँ पर, उनका शोषण करते थे वो। They were harshly punished for even a minor mistake. और वे उनको कठोर दंड देते थे किसके लिए, एक छोटी, एक भी छोटी सी गलती के लिए, विच दे कमिटेड, जिस जो उन्होंने की होती है। कमिटेड माने कहते हैं वैसे तो प्रतिबद्ध होना, यानी जिसके लिए वो प्रतिबद्ध होते हैं, जिसके जिस कारण से उन्होंने की होती है। सो द पीपल रेबल्ड, इसलिए लोगों ने क्या करा, बगावत की। But the rebellions were cruelly crushed by the armies of the British. लेकिन जो रेबेलियंस थे, रेबेलियंस यानी जो बगावत करने वाले थे, उनको क्या करा, क्रूली यानी निर्दयता से उनको कुचल दिया गया ब्रिटिश आर्मी के द्वारा। A war broke out between the two armies. और जो युद्ध छिड़ गया है किस किस के बीच, दो आर्मियों के बीच, दो सेनाओं के बीच में। And both suffered heavy losses. और दोनों ही सेनाओं को बहुत सा नुकसान सहना पड़ा।
The American armies were led by a very efficient, capable and kind general named George Washington. America की आर्मी जो थी, उसका जो नेतृत्व था वो कौन कर रहा था? एक बहुत ही सक्षम और दयालु जनरल था जिसका नाम था George Washington. The general frequently visited his soldiers. जो जनरल था वो प्रायः अपने सोल्जर्स की विजिटेड मान देखता था उनको। He often travel long distances. वह प्रायः लंबे डिस्टेंस, लंबी दूरी का सफ़र करता था। एंड मैट his army, और अपनी आर्मी से मिलता था, सेना से। And encourage them at every step, और उन्हें प्रत्येक कदम पर उन्हें साहस देता था। The soldiers were convinced that with an efficient and careful leader like him, जो सैनिक थे वो आश्वस्त होते थे कि उनका जो जनरल है वो बहुत ही कुशल और केयरफुल है, यानी उनकी देखभाल करने वाला है, ठीक है, ऐसा उनका लीडर है। Victory would soon be theirs, और इस कारण जो है वो जो है जीत को जल्दी ही प्राप्त करेंगे। One day as General George Washington rode by, एक दिन जब जनरल जॉर्ज वॉशिंगटन जो थे वो अपने घोड़े पर सब जा रहे थे, he saw a group of young soldiers, उन्होंने एक यंग सोल्जर्स का यानी सैनिकों का एक समूह देखा, trying hard a roll of heavy log, जो क्या कर रहे थे, एक भारी लॉग, लॉग कहते हैं लकड़ी के लट्ठे को, एक भारी लकड़ी का जो लट्ठा था उसको हटाने का कोशिश कर रहे थे, रोल करने के मतलब उसको लुढ़काने की। They were being supervised by a sergeant, और उनको कौन देख रहा था, एक सर्जेंट यानी मेजर, उनको सुपरवाइज कर रहा था, यानी उनको आज्ञा दे रहा था। Who sat on a horse nearby, जो पास में ही अपने घोड़े पर बैठा था। He sat on a horse cursing, shouting and scoffing, वो घोड़े पर बैठा हुआ क्या कर रहा था, अपशब्द बोल रहा था, चिल्ला रहा था और उनका उपहास कर रहा था। He even whipped the young soldiers, वह जो है और यंग सोल्जर्स को कोड़े भी मार रहा था, विप्ड माने कोड़े मारना। His act was inhuman, उसका जो एक्ट था, उसका जो बिहेव था यानी व्यवहार था वो मानवता के खिलाफ था, मतलब इनह्यूमन यानी मानवतावादी नहीं था, क्रूअल था, क्रूर था। The man tried very hard, but जो वो आदमी थे यानी सैनिक जो थे वो कठिन, बहुत कठिन परिश्रम कर रहे थे, बट अनफॉर्चुनेटली, लेकिन दुर्भाग्य से the log did not move an inch, जो वो लॉग था, लकड़ी का लट्ठा था, वो एक इंच भी नहीं हिला था। They were sweating and perspiring, वे जो पसीने से तरबतर हो गए थे। But the sergeant did not do anything to help them, लेकिन जो सर्जेंट था, उनका मेजर था, उसने उनकी मदद के लिए कुछ भी नहीं किया।
When George Washington saw this जब जॉर्ज वॉशिंगटन ने यह देखा he was amazed and move वह हैरान हो गया और उसने मूव किया, यानी आगे बढ़ा। He calmly go off his horse वह शांति से अपने घोड़े से उतरा and walked over to the soldiers और सैनिकों के पास गया। ही टू ज्वाइन दैम उसने भी उनको ज्वाइन कर लिया, यानी उनके साथ वो भी वो लकड़ी का लट्ठा जो हटाने के लिए लग गया। And pushed the log with the other soldiers और दूसरे सैनिकों की तरह उस लॉग को, लट्ठे को धक्का देने लगे। Together they pushed and they succeeded in moving the log वो वे जो है धक्का देते रहे और वे जो है सफल हो गए उस लॉग को हट हिलाने में। एवरीबडी थैंक्ड हिम प्रत्येक ने उनको धन्यवाद दिया and set off to do other job और अपने दूसरे काम में लग गए। Washington quietly walk towards Washington जो है शांतिपूर्वक चले अपने हॉर्स की तरफ़ टू माउंट it और उस पर चढ़ गए। The sergeant had been watching this from a remote corner और जो वो सर्जेंट था, यानी जो वो मेजर था, वो जो है एक कॉर्नर में, एक कोने में जो है केवल ये सब रिमोट बनकर देख रहा था। When Washington was about to pull his horse reins to move the sergeant जब वॉशिंगटन ने अपने घोड़े की लगाम को चलने के लिए खींचा द सर्जेंट स्पोक आउट तब सर्जेंट ने, यानी मेजर ने बोला हे यू ए सुनो tell us who are you तुम बत, वो मुझे बताओ तुम कौन हो? I am highly impressed by the way you help मैं तुम्हारे इस मतलब ये जो मैं तुम्हारा बहुत तुमसे बहुत प्रभावित हुआ हूँ किससे? जो तुमने हेल्प की उससे। Washington turn round politely Washington जो थे वो नम्रता से मुड़े and looked at the sergeant और उस मेजर को देखा। Then he calmly replied और उसने शांति से जवाब दिया sir I am your general George Washington sir मैं आपका जनरल जॉर्ज वॉशिंगटन हूँ। If you need help again send for me यदि आपको दोबारा से किसी सहायता की ज़रूरत हो तो मेरे पास मेरे पास भेज दीजिएगा, मेरे लिए खबर भेज दीजिएगा। The sergeant stood stunned and froze with fear जो वो सर्जेंट था यानी मेजर था वो जो है दंग रह गया और फ्रोज माने जम गया किससे? डर से। Even the young soldiers overheard and trembled और प्रत्येक जो यंग सोल्जर थे, सैनिक थे, उन्होंने ये सुना और वो भी कांप गए। But Washington gave them a cool smile लेकिन वॉशिंगटन ने उनको एक ठंडी स्माइल दी, मुस्कुराए। Then he glanced at the sergeant और उन्होंने उस सर्जेंट पर यानी मेजर पर नज़र डाली and sprang on the horse एंड इस और अपने घोड़े से उछल के and rode off without a stop और बिना रुके जो है वो वहाँ से रवाना हो गए। But the sergeant was taught a lesson by all this लेकिन वो जो मेजर था उसने इस सबसे क्या सीखा? एक उसने पाठ सीखा। Lesson moral the sergeant looked around humiliated कि जो सर्जेंट था, जो वो मेजर था, वो जो है सबको ह्यूमिलिएटेड माने मानवता की नज़र से देखने लगा। Even when a man occupies a high rank higher rank and he was has love and kindness for others यद्यपि वह जो व्यक्ति था, एक बहुत बड़ी रैंक पर था, यानी पद पर था, फिर भी लोगों के प्रति उसमें प्यार और दया थी। He shall be praised and honoured by all वह जो है सभी को खुशी देता है और उनका सम्मान करता है, करेगा। George Washington was the commander of the army whereas he was just a sergeant George Washington जो उनकी आर्मी के जनरल थे और जबकि वो एक मामूली जस्ट केवल एक सर्जेंट था major but the help which the general gave without giving any thought लेकिन जो है उन्होंने जनरल ने क्या करा, वो उन्होंने लोगों की मदद की बिना किसी विचार के। That the work was below his dignity जो उनकी गरिमा को कम नहीं कर देता। Made him honoured by all और हमें सम्मान देता है। The sergeant never forgot this as long as he lived और जो मेजर था वो इस घटना को कभी नहीं भूला, बहुत दिनों तक जब तक वो जीवित रहा।